Hello guys, welcome to the car show. आज आपके सामने है ऑल न्यू 2023 Maruti Suzuki Fronx और साथ ही मारुति सुजुकी Brezza। आज की इस वीडियो के अंदर हम इन दोनों कार्स को यहाँ पर कंपेयर करने वाले हैं और जानने वाले हैं कि यहाँ पर इन दोनों कार्स में से आपके लिए कौन सी कार ज़्यादा बेहतर रहने वाली है। प्राइसिंग की अगर बात करें तो जो Brezza है वो स्टार्ट हो जाती है 8.29 लाख रुपीस से और जाती है 14.14 लाख रुपीस तक। वेयर एज Fronx स्टार्ट हो जाती है 7.46 लाख रुपीस से और जाती है 13.13 लाख रुपीस तक। इंजन पे आपको यहाँ पर सिर्फ एक इंजन ऑप्शन मिलता है 1.5 लीटर पेट्रोल। इसके अंदर आपको यहाँ पे 1.2 लीटर पेट्रोल और 1.0 लीटर टर्बो पेट्रोल दो ऑप्शन मिल जाते हैं। टोटल वेरिएंट्स की अगर बात करें तो Brezza में आपको यहाँ पे L X I, V X I, Z X I और जेड एक्स आई प्लस मिलेंगे। वेयर एज Fronx के अंदर आपको यहाँ पर इसमें Sigma, Delta, Delta plus, Zeta और अल्फा वेरिएंट्स मिल जाते हैं। जो Brezza है वो आपको मिलेगी नॉर्मल एरेना शोरूम्स के अंदर, वेयर एज Fronx आपको मिलेगी नेक्सा आउटलेट्स में। बाकी ओवरऑल लुक्स आप देख सकते हैं दोनों ही कार्स के कुछ ऐसे कंप्लीट है। दोनों ही कार्स ना यहाँ पे सब फोर मीटर कैटेगरी में आ जाती है। Three nine nine five M M दोनों की लेंथ है। बाकी विड्थ और हाइट में यहाँ पे Brezza ज़्यादा बेहतर है। यहाँ पे आप क्लियरली दोनों का डिफरेंस भी उन चीज़ों का देख सकते हैं। बाकी अब अगर बात की जाए प्राइसिंग की और इन दोनों कार्स के वेरिएंट्स की, तो यह है Brezza का एल एक्स आई वेरिएंट जिसका कि ना एक्स शोरूम प्राइस है 8.29 लाख रुपीस। बाकी फिलहाल अभी हमारे पास इसका सी एन जी वाला ऑप्शन जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, लेकिन फिलहाल अभी हम इसे कंपेयर करने वाले हैं पेट्रोल के हिसाब से, क्योंकि Fronx आती है सिर्फ और सिर्फ अभी पेट्रोल के अंदर ही। तो पेट्रोल एल एक्स आई का एक्स शोरूम प्राइस है 8.29 लाख रुपीस और Fronx delta का एक्स शोरूम प्राइस है 8.32 लाख रुपीस। तो दोनों के अंदर ना सिर्फ और सिर्फ 3000 रुपीस का प्राइस डिफरेंस है, जो कि आप ना के बराबर ही कह सकते हो। मतलब यार 8-9 लाख कोई खर्च रहा तो 3000 क्या ही मैटर करते हैं। तो बिल्कुल सेम प्राइस पॉइंट पे दोनों कार्स आ जाती हैं। तो इसलिए मैंने यहाँ पर इन दोनों वेरिएंट्स को ही स्पेसिफिकली चूज करा ताकि आप बहुत ही अच्छे से आइडिया लगा पाए कि आपको यहाँ पे इन दोनों में से कौन सी कार को बाय करना है। तो ना Brezza के अंदर जो आपके यहाँ पर इसमें 1.5 लीटर का इंजन ऑप्शन ऑफर किया जाता है ना, वो ना यहाँ पर इसके अंदर प्रोड्यूस करता है अराउंड 103 पी एस की पावर और 137 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क, जो कि बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है इस सेगमेंट के हिसाब से। यहाँ पे इंसुलेशन वगैरह आ रही है। वेयर एज अगर हम Fronx की बात करते हैं, सेम प्राइस पॉइंट पे यहाँ पर आपको मिलता है 1.2 लीटर का एन ए पेट्रोल इंजन, जो कि ना इसमें प्रोड्यूस करता है 89 पी एस की पावर और 113 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क। तो यार देखो सीधा सीधा इंजन में तो यहाँ पे Brezza ही विनर है। बाकी डायमेंशंस वाइज, लुक्स वाइज देखने में मतलब Brezza थोड़ी बड़ी लगती है सेम प्राइस पॉइंट पे अगर हम बात करें तो मेरे हिसाब से तो Brezza यहाँ पे जीत रही है। इंजन भी अच्छा है यहाँ पे, ओवरऑल डायमेंशंस वाइज भी ज़्यादा बढ़िया Brezza ही है। बाकी लुक्स आपको किसके ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। यहाँ पे ना आपको थोड़े स्पोर्टी लुक्स मिल जाएंगे Fronx में, इसके अंदर आपको यहाँ पे थोड़े बॉक्सी लुक्स दिए जा रहे हैं। हेलोजन सेटअप मिलेगा दोनों के अंदर ही आपको यहाँ हेडलैम्प्स के अंदर, यहाँ पे ग्रिल के अंदर क्रोम इंसर्ट्स है, यहाँ पर आपको ऊपर की तरफ मिल जाएंगे। बाकी ग्रे इंसर्ट्स है, यहाँ पे इंडिकेटर वगैरह आपको यहाँ पर इस पर दिया जा रहा है। नीचे आपको यहाँ सिल्वर इंसर्ट्स मिलेंगे जो कि इसमें नहीं है।
टायर्स दोनों के अंदर 16 इंचेस के आ रहे हैं। टायर प्रोफाइल यहाँ पे 185 60 आर 16, इस पे 215 60 R 16 front two disc brakes है, पीछे दोनों में ड्रम ब्रेक्स हैं। ओवरवीएम्स कुछ इस तरह के, इसके थोड़े साइज में ज़्यादा बड़े हैं, इसके थोड़े छोटे साइज के हैं। एंड इंडिकेटर्स भी यहाँ पे दोनों के अंदर ही ऊपर आ रहे हैं। डोर हैंडल्स बॉडी कलर्ड आ रहे हैं। रूफ पर यहाँ पे रूफ रेल्स हैं, शार्क फिन एंटीना। इसके अंदर आपको सिर्फ और सिर्फ शार्क फिन एंटीना मिलेगा, कोई भी रूफ रेल्स इस कार के अंदर यहाँ पर नहीं है इस पर्टिकुलर वेरिएंट के अंदर। बाकी साइड से इतना ही था। बॉडी क्लैडिंग का यहाँ पे आप डिफरेंस वगैरह देख सकते हैं। इसकी थोड़ी ज़्यादा मोटी मोटी सी, इसकी थोड़ी स्लीक सी दी गई है। पीछे आपको यहाँ पर इसमें Fronx पे कुछ इस तरह की एलईडी में टेल लैम्प्स मिल जाती है, सेम ही आपको यहाँ Brezza में दी गई है। बाकी डिज़ाइन वाइज आपको कौन सी अच्छी लग रही है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। मतलब देखो अगर इतना ही पार्ट लिट होना है ना यहाँ तक तो तो Brezza की ज़्यादा अच्छी लग रही है। बाकी जैसे अपर वेरिएंट्स में ये पूरी कनेक्टेड आ जाती है तो फिर Fronx की ज़्यादा अच्छी है। लुक आप देख सकते हैं Fronx का कुछ ऐसा मिलने वाला है, Brezza कुछ ऐसे। आपको दोनों में से किसके लुक ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं पीछे से, मेरे को नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। बाकी सेम ही प्राइस पॉइंट पे आप एक चीज़ देख रहे हो, ये कितनी छोटी छोटी लग रही है इसके कंपैरिजन में। तो देखो साइज अगर मैटर करता है तो Brezza ही है यहाँ पे क्लियर विनर। बाकी यहाँ पे इसमें रियर डिफॉगर नहीं आ रहा है जो कि आपको यहाँ पर इसमें मिल जाएगा। चार पार्किंग सेंसेस इसमें, चार ही उसमें है। एंड यहाँ से आप इसका टेल गेट ओपन कर सकते हैं, जैसे कुछ ये ओपन होगा। यहाँ पे सीएनजी वाला वेरिएंट अभी आप फिलहाल देख रहे हैं तो यहाँ पे सीएनजी टैंक है। बाकी 328 लीटर्स आपको यहाँ पे मिल जाता है एंड स्पेस वगैरह अच्छा खासा आपको यहाँ दिया जाता है। वेरास Fronx की अगर बात करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके अंदर कुछ ऐसा बूट है एंड 300 प्लस लीटर्स ये ये भी रियर सीट्स इसमें आप फोल्ड कर सकते हैं जो कि काफ़ी अच्छी बात है। उस पर भी कर सकते हैं, लेकिन उसके अंदर ना यहाँ पर पूरा 100% फोल्ड करने का ऑप्शन है, 60-40 स्प्लिट नहीं है। वेरास इसके अंदर आपको 60-40 स्प्लिट मिल जाता है इस कार के अंदर। एंड ये डिफरेंसेस ना इस प्राइस पॉइंट पे इन्हीं वेरिएंट्स के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ, तो मतलब अगर आप उसका हाई वेरिएंट लेंगे तो उसके अंदर वो फीचर्स ऐड ऑन हो जाएंगे। इसके अंदर सामान थोड़ा रखना और निकालना थोड़ा सा टफ रहने वाला है उसके कंपैरिजन में। यहाँ पे आपको उठाना है, फिर नीचे रखना है, अंदर से भी आपको फिर उठाना है, फिर आपको यहाँ रखना है। इसके अंदर क्या है, यहाँ पे आपको ऑलमोस्ट फ्लैट ही मिल जाता है, तो मतलब सीधा डालो सीधा निकालो, ये वाली चीज़ का एक डिफरेंस आपके लिए है। तो अगर आपके घर पे थोड़े एल्डर पीपल ज़्यादा यूज़ करते हैं, उनको सामान वगैरह रखना पड़ता है, तो यहाँ पे Brezza आप ले सकते हैं। मतलब मैं हर जने की रिक्वायरमेंट के हिसाब से आपको थोड़ा थोड़ा बताता रहूँगा। बाकी ना वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा आपकी कार के लिए एक बहुत ही बढ़िया कार परफ्यूम के बारे में, जो कि है इन्वॉल्व Rainforest का स्प्रिंग वाटर एयर परफ्यूम। इसके अगर फ्रेग्रेंस की बात करें तो यहाँ पर आपको इस परफ्यूम से एक बहुत ही कूल एंड रिफ्रेशिंग से ओवरऑल फ्रेग्रेंस मिल जाती है। मतलब कि ना आपको यहाँ पर इस परफ्यूम को स्प्रे करने के बाद एक ऐसा एहसास आने वाला है कि आप किसी बढ़िया से हिल स्टेशन पे हैं, वहाँ पे एक वाटरफॉल हो रहा हो, उसके पास जो आपको रिफ्रेशमेंट फील होगी ना, वही सेम आपको यहाँ पर इस परफ्यूम को अपनी कार के अंदर स्प्रे करने के बाद आने वाली है। इस परफ्यूम के साथ आपको यहाँ पर एक हैंगिंग टैग मिलेगा जिसके ऊपर आपको सिंपली इसे 2 से 3 बार स्प्रे कर देना है कुछ इस तरीके से, एंड उसके बाद में इसकी फ्रेग्रेंस ऑटोमेटिकली पूरी कार के अंदर फैल जाएगी। तो ज़रूर से जाकर इसे बाय करें, लिंक आपको इसका नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बिल्ड क्वालिटी तो यहाँ पे आप देख सकते हैं Brezza है ना, इसके अंदर आपको फोर स्टार्स मिल जाते हैं ग्लोबल एन कैप में, वेयर एज Fronx आती है बलेनो के प्लेटफॉर्म पे। तो यहाँ पे अभी स्टार रेटिंग तो नहीं पता है, इतना पता है कि Brezza की बिल्ड क्वालिटी जो है वो Fronx से बेटर है नो डाउट। बाकी साइज़ वगैरह आप देख ही चुके हैं दोनों ही कार्स का। और अब बात कर लेते हैं कार के इंटीरियर्स के बारे में। तो यहाँ पे हम चलेंगे पहले Brezza के अंदर। Door pad black colour single tone, power window के स्विचेस, ओवर वी एम सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक लेटर्स कर पाएंगे, फोल्ड नहीं कर पाएंगे, ऐसा कुछ यहाँ पे ट्रिम है पूरा। एंड यहाँ पे आपको मिल जाता है की को इंसर्ट करने का ऑप्शन। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर कुछ इस तरह का आ रहा है कार में, ऐसा कुछ यहाँ पे कंप्लीट लेआउट है सिंगल टोन ब्लैक कलर के अंदर। म्यूजिक सिस्टम वगैरह कुछ नहीं आ रहा है, मैनुअल एसी कंट्रोल्स हैं, स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स नहीं आ रहे हैं। बाकी यहाँ पे है ट्रैक्शन कंट्रोल, बेस वेरिएंट के अंदर भी manual day night I V M, roof lights यहाँ पे नहीं है, पीछे आपको यहाँ पे मिल जाती हैं। बाकी आर्मरेस्ट वगैरह इसमें नहीं है, बेस वेरिएंट है क्योंकि ग्लॉसी आपको पूरा प्रीमियम साइज में मिल जाता है। बाकी कंप्लीट आपने यहाँ पे इंटीरियर्स देख लिए हैं इसके। और अब मैं आपको लेकर चलता हूँ Fronx के अंदर एंड वहाँ पे इंटीरियर्स दिखाता हूँ कि क्या कुछ डिफरेंस आ रहा है। ये बेस वेरिएंट है, ये सेकंड वेरिएंट है, तो सेकंड वेरिएंट में ऑब्वियसली थोड़े से ज़्यादा अच्छे फीचर्स वगैरह मिल जाएंगे। ये आप देख सकते हैं ऐसा कुछ डोर ट्रिम है, फैब्रिक फिनिशिंग आपको यहाँ पर मिलेगी, पावर विंडो के स्विचेस हैं, ओवर वी एम्स को अब यहाँ पे आप फोल्ड भी कर सकते हैं, तो ये एक फीचर इसमें ऐड ऑन हो गया। हाइट एडजस्टमेंट सीट की आपको यहाँ दोनों कार्स में नहीं मिलेगी, की को आपको यहाँ पे दोनों को इंसर्ट करना पड़ेगा दोनों ही कार्स में मतलब। बाकी ओवरऑल डैशबोर्ड लेआउट यहाँ पे कुछ ऐसा कंप्लीट है। स्क्रीन आपको यहाँ पर इसमें सेवन इंचेस की मिल रही है, आप देख सकते हैं, ऐसी कुछ ये कंप्लीट रहने वाली है। बाकी स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स है, fully automatic climate control, base variant ही आ रहा है इस कार में। दो रूफ लाइट्स ऊपर यहाँ पे ऐड ऑन हो चुकी हैं। बाकी देखो यार, प्रीमियम तो अंदर से ये कार ज़्यादा लगती है उसके कंपैरिजन में। वहाँ पे सिंगल टोन इंटीरियर्स थे, यहाँ पे आप कह लो four tone, black, silver, bronze, brown, मतलब सब चार चार कलर्स ऐसे मिक्स आपको यहाँ मिल जाता है। बाकी सेटिंग कंफर्ट की अगर बात करें ना, तो मेरे को यहाँ पे इस कार की जो सीट्स है Fronx की मतलब सीट्स ज़्यादा बढ़िया लगी Brezza के कंपैरिजन, मतलब यहाँ पे कुशनिंग वगैरह ना उससे मेरे को यहाँ पे थोड़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है। तो कंफर्ट वाइज अगर आपको मतलब अंदर का ऐसे ये वाला कंफर्ट चाहिए सीट्स वाला ज़्यादा अच्छा, तो आप इस कार को कंसिडर कर सकते हैं। बाकी इंजन वाइज तो वही ज़्यादा अच्छी है, और आपने गाना तो सुना ही होगा।
ਉਹ ਫੀਚਰ ਦੇਖ ਕੇ ਕਾਰ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੇ ਇੰਜਣ ਤਗੜੇ ਚੱਕੀ ਦੇ।
तो देखो वैसे ओवरऑल वैल्यू फॉर मनी मेरे हिसाब से Brezza ज़्यादा है, क्योंकि जो प्राइस पॉइंट पे जो इंजन इसमें आ रहा है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। अगर हम बात करते हैं one point two litre N A petrol के बारे में, ये इंजन भी अच्छा है, बट वही बात है ना, अगर हम सेम प्राइस पे कर रहे हैं तो क्यों ना ज़्यादा अच्छा इंजन ले। आप इंजन कार का बाद में नहीं चेंज करवा सकते, लेकिन स्क्रीन, स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स, ये सब बेसिक फीचर्स आप इसमें भी लगवा सकते हो बाद में, तो ये चीज़ें होती हैं। बाकी बैक सीट्स की अगर बात करें तो बैक सीट आपको वैसे तो इसकी पसंद आने वाली है Fronx की, क्योंकि यहाँ पर ना Brezza की बैक सीट में एल एक्स आई वेरिएंट के अंदर आपको हेडरेस्ट ही नहीं मिलते हैं।
सिर ही नहीं है यहाँ लोगों के। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऐसी कुछ है, आर्मरेस्ट वगैरह तो क्या ही मिलेगा, हेडरेस्ट ही नहीं है तो। बाकी ऊपर रूफ लाइट आपको मिल रही है एंड एसी वेंट्स इस कार में आ रहे हैं। स्पेस वगैरह आपको कुछ इतना मिल जाता है। हेडरूम इस कार में ज़्यादा बढ़िया मिलने वाला है ओवरऑल। बाकी ये अगर हम बात करते हैं Fronx की, तो एसी वेंट्स इसमें नहीं है। सीट्स की कुशनिंग इसकी ज़्यादा बढ़िया है उसके कंपैरिजन में। यहाँ पे फैब्रिक है, तीन हेडरेस्ट आपको यहाँ पर इसमें मिल जाते हैं जो कि आप देख सकते हैं। आर्मरेस्ट वगैरह आपको यहाँ नहीं मिलेगा। डैशबोर्ड लेआउट कुछ ऐसा आपको यहाँ पे कंप्लीट मिल जाता है। रूफ लाइट आपको मिल जाती है। लेकिन एक ड्रॉबैक जो यहाँ पर है वो है हेडरूम का। यहाँ पे अगर हाइट आपकी सिक्स फीट के आसपास है जैसे कि मेरी है, तो मेरे को यहाँ पे हल्की सी कमी लगेगी, मतलब रियर सीट में बैठ के। फ्रंट सीट्स ठीक है, रियर सीट में हल्की सी मतलब कमी मेरे को फील होगी कि कहीं ना कहीं ना मेरे को ऐसे लगेगा कि Brezza ज़्यादा बेहतर है हेडरूम के मामले में। लेकिन यही अगर हम बात करते हैं नी रूम और लेग रूम की, तो वो इस कार का ज़्यादा बढ़िया है। लेकिन वही है, यहाँ पे रियर एसी वेंट्स नहीं आ रहे हैं, उसमें आ रहे हैं। बाकी इतनी छोटी कार में ना मतलब सब फोर मीटर्स में रियर एसी वेंट्स का इतना कोई खास होना ना होना फ़र्क नहीं डालता है। बाकी तो वही है, अगर आपकी हाइट फाइव नाइन फाइव टेन तक है तो आप यहाँ पे इसकी बैक सीट में बड़ी आराम से बैठ सकते हैं। बाकी अब ओवरऑल बात की जाए कि इन दोनों कार्स में से कौन सी कार लेनी चाहिए, तो देखो अगर आपको फीचर्स में कुछ भी चेंज नहीं करना है, म्यूज़िक सिस्टम भी चाहिए, तीन हेडरेस्ट भी चाहिए पीछे, और लोकल बहुत थोड़ी बहुत आपकी चलती है कार, तो आप Fronx की तरफ चल जाओ। बाकी वैल्यू फॉर मनी मेरे हिसाब से यहाँ पे Brezza ज़्यादा है, क्योंकि यहाँ पे 1.5 लीटर का इंजन आपको यार यहाँ पे मिल रहा है। बाकी लुक्स में भी मतलब देखने में भी ऐसे देखने में थोड़ी Brezza उससे ज़्यादा Fronx से ज़्यादा बड़ी लगती है। दो दोनों की लेंथ वगैरह बिल्कुल सेम है, तो थोड़ा एस यू वाला फील यहाँ पे आपको ज़्यादा अच्छा मिलने वाला है। बाकी यही अगर हम कोई और वेरिएंट की बात करते हैं तो शायद मेरा ओपिनियन थोड़ा चेंज हो जाए, लेकिन Fronx delta Brezza L X I में से मेरी चॉइस रहेगी Brezza L x आई। आप इन दोनों में से कौन सी चूज़ करेंगे मेरे को नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। बाकी साथ ही ना आपको नीचे कमेंट सेक्शन में ना लिंक मिल जाएगा इन्वॉल्व Rainforest के स्प्रिंग वाटर या परफ्यूम का, जिससे कि जाकर ना आप ज़रूर से बाय कर लें, चाहे आप कोई सी भी कार इन दोनों में से कंसिडर करें। बहुत ही ज़्यादा मस्त फ्रेगरेंस है यार इसकी। बाकी डिटेल वीडियोस अगर आप किसी भी वेरिएंट का किसी भी कार का देखना चाहते हैं तो लिंक आपको दोनों के वैसे नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी तो यहीं पर करते हैं इस वीडियो को एंड। आई होप आप सभी को वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई हो जरूर से वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ, और ना चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना ऐसे और डिटेल्ड कंपैरिजंस देखने के लिए। Thank you.